नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चंस। देखिए, आप इनको पीजीटी की भाषा में नेशनल इंटरनेशनल अफेयर के क्वेश्चन भी जो है वो कह सकते हैं। आने वाला आपका कोई भी exam है, चाहे वो ALLIED SERVICES का है, एचएस का है, पीजीटी का PAPER 1 है, चाहे चाहे वो क्लर्क हाई कोर्ट का exam क्यों ना हो, जहाँ पर भी ये CURRENT AFFAIR national international affair के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी, जैसे कि पहले भी जो है वो मिलती रही है। क्वेश्चन नंबर 1 से डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। बोलते हैं in which state is Asia's longest ropeway. तो बोलते हैं कि एशिया का सबसे लंबा रोपवे जो है ना वो कौन सी राज्य में जो है वो स्थित है। अब एशिया का सबसे लंबा रोपवे जो है ना वो पहले तो पता होना चाहिए कि कौन सी कंट्री में है ये, तो इंडिया में जो है वो स्थित है। अब इंडिया का ये कौन सा स्टेट है जहाँ पर ये सबसे लॉन्गेस्ट रोपवे जो है वो है, तो इंडिया का ये गुजरात स्टेट है जहाँ पर ये सबसे लॉन्गेस्ट रोपवे जो है वो है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। कौन सा रोपवे है, क्या इसका नाम है, तो इसका नाम है Girnar ropeway, G I R N A R ropeway आपने ध्यान रखना है। ये जो है वो सबसे बड़ा रोपवे है। अभी देखो इसकी लेंथ जो है वो कितनी है वो पता होना चाहिए, तो 2.3 किलोमीटर जो है इसकी लेंथ है, ये आपने ध्यान रखना है। इसको इनॉग्रेट किया गया अभी और इसको 24 अक्टूबर 2020 को जो था इनॉग्रेट किया गया था। इस रोपवे से जो, से जो है वो रास्ता जाता है अंबाजी मंदिर को। अंबाजी मंदिर जो है ना उसके बहुत सारे 5000 स्टेप्स लगभग जो है वो कम हो जाएंगे इस रोपवे के बनने से। और जो रास्ता 4 घंटे में कंप्लीट होता था वो अब 7 मिनट में जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। अगर हम हाइट की बात करते हैं, जो पोल्स यहाँ पर लगे हैं 60 मीटर जो इनकी हाइट है वो है, और अंबाजी मंदिर में स्टेप्स लगे हैं तो 1000 स्टेप्स के बाद जो है वो पोल लगाए गए हैं। इस तरह से कुछ है। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है ये कितने किलोमीटर लंबा है, 2.3 किलोमीटर लंबा है। इसका नाम क्या है, गिरनार रोपवे है। किसको किसके साथ जोड़ेगा, अंबाजी मंदिर के साथ जो है वो जोड़ेगा, ये आपने ध्यान रखना है। गुजरात स्टेट में जो है वो स्थित है। अगर इंडिया में स्टेट कंट्री वाइज पूछा जाए तो इंडिया में जो है ये स्थित है। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं जो आपको ध्यान रखनी है। आगे बोलते हैं who won the Grammy award 2024 for best global music album. तो बोलते हैं कि 2023 का जो, जो है ग्रैमी अवार्ड दिया गया है, तो बोलते हैं कौन सी बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम रही है जिसको ये दिया गया है। तो चार ऑप्शंस आपके पास यहाँ पर दी गई हैं, कौन सी एल्बम ये अभी रही है 2024 में। अब देखो 2024 में शक्ति एल्बम जो है वो रही है, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब शक्ति एल्बम जो है वो रही है, आपने यहाँ से क्या क्या बातें जो है वो ध्यान रखनी है। आपने यहाँ से ध्यान रखना है कि ये जो ग्रैमी अवार्ड है ये कौन सी फील्ड में जो है वो दिया जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ग्रैमी अवार्ड कौन सी फील्ड में जो है वो दिया जाता है, पूछा गया है क्वेश्चन। तो आपने आपका आंसर क्या होगा कि ग्रैमी अवार्ड जो है वो म्यूजिक की इंडस्ट्री में दिया जाता है। म्यूजिक टैट में शायद ये क्वेश्चन पूछा गया था। अब यहाँ पर आपने ध्यान रखना है कि इसकी जो सेरेमनी हुई जहाँ पर ये अवार्ड दिए गए वो कहाँ पर हुई, तो वो लॉस एंजल्स में जो था वो हुई, ये आपने ध्यान रखना है। लॉस एंजल्स में जो था ये हुई। और इंडिया के जो म्यूजिशियंस हैं जैसे कि शंकर महादेवन हो गए, जाकिर हुसैन हो गए, इनको जो है इनका जो बैंड है जिसको शक्ति नाम दिया गया है, इसको जो है वो बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम के लिए जो है वो अवार्ड दिया गया है। और एल्बम जो है ना उसका एल्बम यहाँ पर देखना, मैंने लिखा भी होगा शायद से, एल्बम जो है ना उसका नाम क्या है, देर एल्बम जो है ना वो दिस मोमेंट इनका एल्बम का जो है वो नाम है, ये आपने ध्यान रखना। ये एल्बम रिलीज़ हुई थी कब, जून 30 2023 को जो था वो रिलीज़ हुई थी। एट सॉन्ग्स जो है वो इसमें फीचर हैं, ये आपने नोट करनी है बात। जाकिर हुसैन है उनको जो है वो यहाँ पर बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक परफॉर्मेंस में भी जो है वो अवार्ड दिया गया है, तो ये भी ध्यान रखना कि किसमें दिया गया है जाकिर हुसैन को इंडिविजुअली भी, तो ये भी पता होना चाहिए। पता चला ना ग्रैमी अवार्ड का 2024 में ये सिक्सटी सिक्स फंक्शन हुआ, कहाँ पर हुआ, लॉस एंजल्स में हुआ, कौन कौन से अवार्ड दिए गए, किस बैंड को ये अवार्ड मिला, और आगे भी कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से मिलता है या फिर बनता है कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस तरह का जो एग्जाम में हेल्प करेगा, उसको भी हम यहाँ पर जो है वो ऐड करेंगे। परंतु जो अभी तक क्वेश्चन डिस्कस किए वो इंपॉर्टेंट थे। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं बोलते हैं where is Khelo India winter games 2024 set to take place. तो बोलते हैं कि 2024 में जो खेलो इंडिया विंटर गेम्स होंगी ना, ये कहाँ पर होंगी। अगर हम बात करते हैं खेलो इंडिया विंटर गेम्स की, तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स जो है ये पहली बार होने जा रही हैं, और पहली बार ये गेम्स होने जा रही हैं तो 2024 में ये गेम्स होने जा रही हैं। और इसका जो फर्स्ट फेज ये होने जा रहा है ना, ये लद्दाख में होने जा रहा है, फरवरी 2 से फरवरी 6 के बीच में जो है ये होगा। सेकंड फेज इसका जो है वो फिर गुलमार्ग जम्मू कश्मीर में होगा, और ये जो है वो फरवरी 21 से लेकर फरवरी 25 के बीच में जो है वो होगा। तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स जो है वो इंपॉर्टेंट है। खेलो इंडिया विंटर गेम्स में जब भी कोई अवार्ड जीतेगा वो भी इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ से यहाँ पर जो मास्कट इसका रखा गया है वो क्या रखा गया है, मास्कट भी इंपॉर्टेंट बनता है। मास्कट इसका जो रखा गया है वो स्नो लेपर्ड के नेम से रखा गया है, सीन ए सीन इस तरह से रखा गया है। यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, सीन ए सीन जो है वो रखा गया रखा गया है, ये आपने ध्यान रखना है। इसको सीन को सान भी लिखा गया है कहीं पर, तो इस तरह से आपने ये ध्यान रखना है कि स्नो लेपर्ड की तरह जो दिखने वाला ये सीन ए सीन है, ये जो है वो उसका जो है वो क्या रखा गया है, मस्कट जो है वो रखा गया है। क्या हमने इस तरह की कोई और भी गेम्स पहले पढ़ रखी हैं, तो अगर पढ़ रखी हैं तो उनको रिवाइज करना इंपॉर्टेंट हो गया। हमने लास्ट टाइम ही खेलो इंडिया यूथ गेम्स के बारे में पढ़ा था। 2024 में जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुई हमने उनके बारे में जो था वो पढ़ा था। उसमें हमने क्या पढ़ा था कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो हुई उसमें टॉप स्टेट जो था वो कौन सा रहा। टॉप स्टेट जो रहा मेडल टैली में वो महाराष्ट्र स्टेट जो था वो रहा। और आपने ध्यान रखना है कि महाराष्ट्र ने यहाँ पर कितने मेडल जो था वो जीत कर लाए, या फिर महाराष्ट्र कितने मेडल जीत कर सबसे श्रेष्ठ स्थान पर जो है वो रहा। तो लगभग अगर हम बात करें 158 मेडल जो था वो महाराष्ट्र ने जीते थे। दूसरे नंबर पर तमिलनाडु रहा था 98 मेडल्स के साथ, और तीसरे नंबर पर जो था वो हरियाणा रहा था 103 मेडल्स के साथ। तीसरे नंबर पर हरियाणा 103 मेडल होने के बावजूद भी इसलिए आया था क्योंकि हरियाणा के द्वारा सिर्फ 35 गोल्ड मेडल जीते गए थे, और जो ये जो आपका दूसरे नंबर पर तमिलनाडु था इसके द्वारा 38 गोल्ड मेडल जो था वो जीते गए थे। और इनकेस महाराष्ट्र बात करें तो 57 गोल्ड मेडल जो था वो महाराष्ट्र ने टोटल जीते थे। और क्या क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है खेलो इंडिया यूथ गेम्स के बारे में?
ये जो 2024 में खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुए ना, ये जनवरी में हुए थे और ये इवेंट जो हुआ था ना, ये कहाँ पर हुआ था? ये तमिलनाडु में जो था वो हुआ था। ये भी आपने ध्यान रखना है कि कहाँ पर हुआ था ये इवेंट, ठीक है जी। तो ये सारे इस तरह के इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो गए, पॉइंट्स हो गए, ये बार बार रिवाइज होंगे अभी आने वाले वीडियोस में भी, तो यहाँ से आपको हेल्प मिलेगी। आगे क्या बोलते हैं, आगे बोलते हैं under PM Svanidhi how many street vendors have received assistance. तो बोलते हैं पीएम स्वनिधि स्कीम्स के तहत जो है वो कितने स्ट्रीट वेंडर्स को जो है वो अभी तक हेल्प मिल चुकी है। अगर देखो हम पीएम स्वनिधि की स्कीम की बात करते हैं ना कि इसके तहत कितने स्ट्रीट वेंडर्स जो है ना उनको सहायता मिल चुकी है, तो अभी तक बताया गया जो आंकड़ा आया 78 लाख का, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। 78 लाख स्ट्रीट वेंडर्स को जो है वो इसके तहत सहायता मिल चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है वो स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर, जिसको पीएम स्वनिधि स्कीम भी कहा गया, ये स्कीम जो था वो लॉन्च की थी। इस स्कीम को जो है ministry of housing and urban affairs के तहत जो था वो लॉन्च किया गया था। इसमें क्या टारगेट जो था वो रखा गया था, इसमें टारगेट रखा गया था कि स्ट्रीट वेंडर जो होते हैं ना उनकी मदद की जाएगी। जो जो भी कोविड नाइन्टीन की महामारी से प्रभावित हुए थे ना उनको यहाँ पर सहायता देने के लिए कहा गया था। एक साल की अवधि के लिए इस योजना के तहत दस हज़ार रुपये तक का जो है वो ऋण मंजूर किया जाना था और इसमें इंटरेस्ट रेट जो था वो थोड़ा सा कम रखा गया था। अब मैंने इतना कुछ आपको बता दिया इस योजना के बारे में, क्या क्या क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे। पहला क्वेश्चन बनेगा कितने बेनिफिशरीज हैं, आप कमेंट करें, आप फटाफट से जो है वो आंसर करेंगे 78 लाख। दूसरा क्वेश्चन बनेगा कौन सी मिनिस्ट्री इसको इम्प्लीमेंट करती है, ministry of housing and urban affair जो है वो इसको इम्प्लीमेंट करती है। और तीसरा जो भी डिटेल में बताया ना आपको कि दस हज़ार रुपये तक का लोन मिलेगा, ये वो वो सारी बातें ना कहीं पर भी अगर exam में इंडायरेक्टली पूछी जाए ना तो आपको पता होनी चाहिए। अब क्वेश्चन पूछने वाले ने पूछ लिया कि पीएम स्वनिधि स्कीम जो है वो किससे संबंधित है, तो आप क्या आंसर करेंगे? आपका आंसर होगा स्ट्रीट वेंडर। स्ट्रीट वेंडर जो होते हैं उनसे संबंधित है ये पीएम स्वनिधि स्कीम, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। यहाँ पर तो क्वेश्चन में सब कुछ दिया गया है, परंतु क्वेश्चन से क्वेश्चन बनाना एग्जामिनर का काम रहता है हमेशा। तो वैसे ही क्वेश्चन वो पूछता है जो ना पढ़े हो या फिर कम पढ़े हो, यही सब वहाँ पर लिखा भी गया है डिटेल में, ठीक है जी। तो ये हमने पहले ही जान लिया है, इससे ज़्यादा आगे बोलते हैं recently which of the following state cabinet approved the UCC uniform civil code. Uniform civil code जो कि directive principle of state policy के तहत आता है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बन रहा है क्योंकि एक स्टेट ऐसा है जिसने इसको इम्प्लीमेंट करने की बात कही थी और लगभग फाइनल स्टेज पर पहुंच भी गया है। अब बात करते हैं यहाँ पर कि कौन से आर्टिकल के तहत पहले ये आता है। तो आर्टिकल नंबर 44 आपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पढ़ा है जो कि directive principle of state policy के तहत आता है, यूनिफॉर्म सिविल कोड। ये जो है वो क्या करता है, ये बात करता है आर्टिकल 44 यूनिफॉर्म सिविल कोड की। हम जानेंगे कि यूसीसी की होता क्या है, परंतु स्टेट है ये उत्तराखंड, ऑप्शन सी सही आंसर। एक साल से लगभग एक CURRENT AFFAIRS का क्वेश्चन बन ही रहा है।
हम ये जानते हैं कि यूसीसी होता क्या है। यूसीसी देखो क्या होता है, यूनिफॉर्म सिविल कोड। ये एक ऐसा कोड है जो ये बात करता है कि जितने भी धर्मों के लोग हैं उन सभी के लिए एक कानून बनाया जाए। जो मैरिज का कानून होता है, जो डाइवोर्स का कानून होता है, बच्चा गोद लेने का कानून होता है, इस तरह का सभी के लिए एक कानून हो। इससे क्या होगा, अभी देखो अलग अलग धर्म है, कोई हिंदू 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 मैरिज एक्ट है, मुस्लिमों का अलग से मैरिज एक्ट हो जाएगा, फिर इनका तलाक का प्रोसीजर जो है वो अलग से चलता है। क्या होता है कि वुमेन्स के साथ एक्सप्लॉयटेशन होती है, तो उस एक्सप्लॉयटेशन को जो है वो रोका जाएगा, इक्वलिटी को जो है वो सोसाइटी के अंदर लाया जा सकता है। परंतु कुछ ड्रॉबैक्स भी इसके बताए जाते हैं। क्या ड्रॉबैक्स बताए जाते हैं कि जो जो फंडामेंटल राइट हैं, जो कि रिलीजियस माइनॉरिटीज़ को जो है वो प्रोटेक्ट करते हैं, उनका जो है वो वायलेशन यहाँ पर हो जाएगा। एक इस तरह का जो है वो डिमेरिट बताया जाता है इसका। दूसरा देखो, समाज में अगर क्या होगा, समाज में अगर इस तरह के कानून आ जाएंगे ना, तो धर्मों में भी जो है लोगों को एक धर्म के प्रति घृणा, दूसरे धर्म के प्रति घृणा, ये सब चीज़ें जो है वो सोसाइटी में आ सकती हैं। तो ये है। परंतु हमारे लिए जो क्वेश्चन बने वो क्या क्या बने, उत्तराखंड बना, यूसीसी का आर्टिकल बना, directive principle of state policy के तहत ये आता है, ये क्वेश्चन बना हमारे लिए। यूसीसी होता क्या है, मेंस के लिए क्वेश्चन बन गया। कई exam ऐसे होते हैं जिनमें बड़े आसान आसान क्वेश्चंस को टफ कर दिया जाता है, तो कई बार पूछ लेंगे यूसीसी की फुल फॉर्म होती क्या है, यूनि इसकी फुल फॉर्म होती क्या है, यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है वो हो जाएगी। यू से यूनिवर्सल भी बन जाएगा, यूनिफॉर्म भी बन जाएगा। तो आपने क्या ध्यान रखना है कि यूसीसी की फुल फॉर्म जो है वो यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है वो होती है। Article number 44 of Indian constitution जो है वो आता है, डीपीएसपी के तहत ये आता है। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं, इंपॉर्टेंट वन है क्वेश्चन भी अगला। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर बोलते हैं recently which country has become the first European country to accept the unified payment interface. यहाँ से भी एक फुल फॉर्म आपको ध्यान रखनी है यूपीआई की। यूपीआई की पूरा पूरा नाम होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। तो बोलते हैं कि यूपीआई पेमेंट सिस्टम को एक्सेप्ट करने वाला जो पहला यूरोपियन कंट्री बना है वो कौन सा बना है। यूपीआई को एक्सेप्ट करने वाला जो पहला यूरोपियन कंट्री बना है ना वो कौन सा बना है, आपने ध्यान रखना है। आपने फ्रांस का नाम ध्यान रखना है। फ्रांस के प्रेसिडेंट जो थे ना एमिल मैक्रोन, वो जो था वो कब आए थे, जब हमारा यहाँ पर 26 जनवरी था ना उस दिन ये आए थे। 26 जनवरी की परेड में भाग लिया था फ्रांस का एक, फ्रांस की जो कंटिजेंट था एक भी, उसने भी यहाँ पर भाग लिया था आकर। अब फ्रांस आया था, यूएसए को पहले बुलाया गया था, यूएसए ने इनकार कर दिया, फ्रांस फिर भी आया, तो फ्रांस के साथ दोस्ती जो है वो गहरी हो जाती है। अब फ्रांस के प्रेसिडेंट और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए थे घूमने राजस्थान। राजस्थान ये गए थे, वहाँ पर इन्होंने शायद चाय पी या कुछ सामान लिया था, शायद राम मंदिर का छोटा सा एक मूर्ति टाइम में लिया था। तो उसमें इन्होंने क्या किया था, यूपीआई के थ्रू पेमेंट की थी, यूपीआई के थ्रू पेमेंट की थी और वहीं से जो है ये पहल निकल कर आ जाती है कि फ्रांस जो है वो एक्सेप्ट, यूपीआई को एक्सेप्ट करने वाला पहला यूरोपियन कंट्री जो है वो बन जाता है। यूरोपियन कंट्रीज़ की बात करते हैं तो यूरोपियन कंट्री में आपने ध्यान रखना है कि नाटो, नाटो जो कि चर्चा में है, नाटो के नए सदस्य जो है वो बन रहे हैं। अब नाटो का नया सदस्य जो है वो अभी कौन बना है, देखो फिनलैंड तो इसका पहला सदस्य बन चुका था और फिनलैंड जो था वो थर्टी फर्स्ट मेंबर बना था नाटो को ज्वाइन करने वाला।
ठीक है जी, परंतु उसके बाद ना नाटो में जाने की होड़ थी स्वीडन की भी। स्वीडन भी चाहता था नाटो में जाएं, कुछ दिक्कतें आ रही थी। अब स्वीडन को भी जो है वो सहमति मिल गई है, तो स्वीडन जो है थर्टी सेकेंड मेंबर जो है वो जल्दी ही बन जाएगा नाटो में एंटर करने वाला, या फिर आप कहेंगे नाटो का सदस्य बनने वाला। नाटो की बात करते हैं तो नाटो का पूरा नाम होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रेटी ऑर्गेनाइजेशन, ये नाटो का पूरा नाम होता है। नाटो के बारे में मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, एक बार फिर से मौका मिल रहा है तो रिवाइज हो जाएगा साथ में आपका भी। नाटो का जो स्थापना थी वो कब की गई थी? देखो नाटो की स्थापना 1949 में की गई थी, वॉशिंगटन डीसी यूएस में इसकी स्थापना की गई थी, ये आपने ध्यान रखना है। परंतु इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? इसका हेडक्वार्टर जो है वो बेल्जियम ब्रुसेल्स में जो है वो स्थित है। हेडक्वार्टर भी आपने एग्जैक्टली ध्यान रखना है नाटो का कहाँ पर स्थित है। ये सारा वॉर तो चला है ना, रसिया यूक्रेन का हो गया, ये नाटो के कारण ही तो चला है। नाटो की बड़ी अच्छी कहानी है अपनी। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं recently which state government launched operation smile X to rescue child labourers. तो बोलते हैं कौन सा स्टेट ऐसा है जिसने जो बाल श्रमिक होते हैं उनको बचाने के लिए ऑपरेशन स्माइल एक्स जो है वो शुरू किया है। स्माइल एक्स ऑपरेशन जो है वो स्टार्ट किया गया है। आपने ध्यान रखना है कि ये कौन से स्टेट के द्वारा जो है वो किया गया है, तो ये तेलंगाना स्टेट के द्वारा जो है वो किया गया है, ये आपने ध्यान रखना है। तो कौन से स्टेट के द्वारा? तेलंगाना स्टेट के द्वारा। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। तेलंगाना पुलिस, जो देखो तेलंगाना पुलिस ने जो है वो अब तक 3000 चिल्ड्रंस को जो है वो इसके तहत रेस्क्यू कर लिया है। और इसमें देखो हिमाचल, इसमें जो है वो तेलंगाना पुलिस जो है ना और भी डिपार्टमेंट्स के साथ कॉलेब कर रही है ताकि बच्चों को जो है वो रेस्क्यू किया जाए। तो इन जनवरी 2024 ऑपरेशन स्माइल एक्स में जो है वो तीन हज़ार three four seven nine children child labour को जो है वो रेस्क्यू किया गया है, इंक्लूडिंग 405 लड़कियों को जो है वो यहाँ पर रेस्क्यू किया गया है। तेलंगाना की हम बात करते हैं तो तेलंगाना का भी एक और करंट अफेयर क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि तेलंगाना में इलेक्शन अभी हुए हैं लास्ट ईयर ही। क्वेश्चन बन जाएगा कि तेलंगाना की जो असेंबली है जिसके लिए अभी इलेक्शन हुए थे, कितनी सीट्स वहाँ पर आती हैं? तो 119 सीटें जो हैं वो तेलंगाना में आती हैं। और जब अक्टूबर में यहाँ पर नए मुख्यमंत्री बने गए थे, बनाए गए थे, तो उनका क्या नाम था? उनका नाम आपने ध्यान रखना है, रेवंत रेड्डी जो है वो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। रेवंत रेड्डी का नाम आपने ध्यान रखना है। अभी देखो लोकसभा के इलेक्शन आ रहे हैं, तो जिस भी स्टेट को हम डिस्कस करते हैं ना पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उसकी मैं लोकसभा और राज्यसभा की सीट्स भी आपको बताता हूँ, क्योंकि अभी अभी क्या होगा, अभी जो है वो लोकसभा के इलेक्शन हो गए, कुछ एक स्टेट्स में तो अभी फरवरी के महीने में ही राज्यसभा के इलेक्शन भी होंगे, हिमाचल की भी एक सीट राज्यसभा की वहाँ से भरी जाएगी। तो देखिए जी, तेलंगाना से सत्रह मेंबर जो है वो लोकसभा के चुनकर जाएंगे और तेलंगाना से जो है वो सात मेंबर राज्यसभा के चुनकर जो है वो जाते हैं। तो ये भी तेलंगाना का एक सिनेरियो रहेगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। आपको देखो क्यों मैं बार बार ये चीज़ें रिवाइज करवा रहा हूँ तेलंगाना के बारे में, क्योंकि यहाँ पर मैच करने को जो है ये क्वेश्चन आ जाएगा, मैच करने को क्वेश्चन आ सकता है। देखो हम बात करेंगे यहाँ पर वर्ल्ड कैंसर डे की, वर्ल्ड कैंसर डे की हम बात करेंगे यहाँ पर और हम जानेंगे कि वर्ल्ड कैंसर डे की थीम क्या रखी गई है। ठीक है जी, हम थीम जानेंगे इसकी और थीम जानेंगे हम इसकी अभी की 2024 में क्या थीम रखी गई है। डायरेक्टली मैं थीम की ही यहाँ पर बात कर रहा हूँ, क्लोज द केयर गैप करके जो है वो थीम रखी गई है।
क्लोज the care gap करके जो है वो थीम रखी गई है। लास्ट वीडियो में हमने जाना था कि ये जो वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है, ये मनाया कब जाता है आफ्टर ऑल ये भी पता होना चाहिए। तो वर्ल्ड कैंसर डे फरवरी के महीने में मनाया जाता है और चार फरवरी को जो है ये मनाया जाता है। तो चार फरवरी इंपॉर्टेंट है, चार फरवरी को ये वर्ल्ड कैंसर डे जो है वो मनाया जाता है। देखो अभी फरवरी का महीना चला हुआ है, फरवरी के मैं इंपॉर्टेंट डे आपको बता देता हूँ। चार फरवरी को जो है वो national cancer day, world cancer day जो है सॉरी मनाया जाता है, वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है। हमने दो फरवरी भी जो था वो पढ़ा था, दो फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे जो है वो मनाया जाता है। और उसके बाद थर्टीन फरवरी को सरोजिनी नायडू जी का बर्थडे आता है। उसके बाद थर्टीन फरवरी के बाद जो है वो चौबीस फरवरी को जो है वो सेंट्रल एक्साइज डे जो है वो मनाया जाता है। और उसके बाद अट्ठाईस फरवरी को जो है वो नेशनल साइंस डे जो है वो मनाया जाता है। इस दिन रमन इफेक्ट की डिस्कवरी की गई थी डॉक्टर सी वी रमन के द्वारा 1928 में, तभी जो है ये नेशनल साइंस डे जो है वो मनाया जाता है। तो ये भी आपने ध्यान रखना है। सी वी रमन जी का हमने जाना था कि सी वी रमन जी को जो है वो नोबेल प्राइज़ भी जो है वो मिल चुका है और सी वी रमन को 1930 में जो था वो नोबेल प्राइज़ जो था वो मिला था फिजिक्स के लिए। तो इनको नोबेल प्राइज़ इन फिजिक्स कब मिला था? 1930 में जो था वो मिला था। और हमने अभी पढ़ा था कि लाल कृष्ण आडवाणी जी को जो है वो भारत रत्न अवार्ड दिया जाएगा 2024 का, और कर्पूरी ठाकुर जो है उनको भी जो है वो 2024 का ये भारत रत्न अवार्ड दिया जाएगा। साथ में हमने क्या जाना था यहाँ पर, हमने फर्स्ट भारत रत्न अवार्ड जो दिए गए थे ना उनके बारे में जाना था। 1954 में किस किस को दिए थे, तो सी वी रमन भी थे जिनको 1954 में ये भारत रत्न अवार्ड दिया गया था। इन्वॉल्व इनके साथ जो बाकी लोग इंक्लूड थे वो कौन कौन थे, सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी थे और सी राजगोपालाचारी जी थे, जिनको 1954 में ये अवार्ड जो था वो दिया गया था। देखो कितना कुछ हमने यहाँ से रिवाइज कर लिया, ये काफ़ी क्वेश्चंस हो गए जो यहाँ से एक साथ रिवाइज हो गए। अब पहले वीडियो देखी थी तो रिवाइज होने के साथ साथ अब आपको ये लंबे टाइम तक याद भी रहेंगे, अगर फर्स्ट टाइम देखी थी तो नई चीज़ें सीख भी ली। साथ में आप देखो पीजीटी PAPER 1 की टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। पीजीटी PAPER 1 की टेस्ट सीरीज का लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है। देखो पीजीटी का पेपर आने वाला है, आप सभी को पता है, और PAPER 1 में अगर पास होंगे तो पेपर 2 चेक होगा और पेपर 2 में और PAPER 1 में नेगेटिव मार्किंग भी होगी। तो PAPER 1 में देखो नेगेटिव मार्किंग से डील करने के लिए ये इंपॉर्टेंट है कि आपने प्रॉपर प्रैक्टिस की हो, तो टेस्ट सीरीज आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। नीचे टेस्ट सीरीज का लिंक दिया गया है, वहाँ से आप अवेल कर सकते हैं। डेफिनेटली बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी, जैसे कि पहले भी जो है वो मिलती रही है। बस टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करने के बाद टेस्ट सीरीज़ का ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं Kavach technology recently in news is related to. तो बोलते हैं कि हाल ही में खबरों में थी ये कवच टेक्नोलॉजी, इसमें जो है वो बोलते हैं ये किससे संबंधित है। अगर हम कवच टेक्नोलॉजी की बात करते हैं कि ये किससे संबंधित है, तो ये एंटी कोलिजन से संबंधित है। जो ट्रेन्स का कोलाइड हो जाती है ना, ट्रेन्स आपस में आती हुई, जैसे अभी उड़ीसा में लास्ट टाइम आपको देखने को मिला था कि दो ट्रेनें कोलाइड, दो या तीन ट्रेनें कितनी कोलाइड हुई थी वहाँ पर और काफ़ी लोगों की जान गई थी। तो क्या होता है, ट्रेनें कोलाइड हो जाती है, कई बार धुंध होती है तब भी पता नहीं चलता, बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसके पीछे।
ट्रेन्स जो है वो आपस में कोलाइड हो जाती हैं। तो ये एंटी कोलिजन एक टेक्नोलॉजी है जिससे ट्रेन्स को कोलाइड होने से जो है वो बचाया जा सकता है। कवच टेक्नोलॉजी रेलवे से जो है वो जुड़ी हुई है। इसमें और क्या क्या फीचर जो है वो इसमें होंगे। पहले तो इसको देखो इंडिया ने खुद डेवलप जो है वो किया है यहाँ पर इंडिया की कंपनीज के द्वारा। दूसरा फीचर इसका ये हो, ये है कि इसमें जो पायलट होंगे ना, उनको पायलट को जो पायलट्स को क्या होगा पता चल जाएगा। रेड सिग्नल अगर टूटता है ना तो ट्रेन को पता चल जाएगा और ट्रेन की स्पीड खुद ही कम हो जाएगी और इमरजेंसी में ट्रेन खुद भी ब्रेक जो है वो लगा सकती है। ये है कवच टेक्नोलॉजी। दूसरा कवच टेक्नोलॉजी में क्या है कि कोई भी मोड़ आता है, कोई भी ब्रिज आता है तो ट्रेन ना खुद ब खुद अपनी स्पीड को मेंटेन कर लेगी, ये खुद ब खुद स्पीड को जो है वो कम कर देगी। अगर मान लो गलती से गलती से अगर कोई ऐसी दिक्कत आ जाती है कि स्टेशन मास्टर को जो है वो लोको पायलट के साथ कांटेक्ट करना है, तब भी ये कवच टेक्नोलॉजी जो है वो इनको एनेबल करेगी आफ्टर इमरजेंसी में कम्युनिकेशन करने के लिए। यहाँ पर अगर पायलट से गलती भी हो जाती है तो उस गलती से जो है वो लोगों की जान नहीं जाएगी। ये जो है वो यहाँ से आप कह सकते हैं। तो इसलिए ये कवच टेक्नोलॉजी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं तो कहूँगा। अभी क्यों चर्चा में आई? चर्चा में इसलिए आई क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कवच टेक्नोलॉजी को लेकर जवाब मांगा सरकार से कि कब तक आप करेंगे, जल्दी कीजिए, क्यों नहीं कर रहे। तो ये सब बातें थी, तभी ये चर्चा में आई। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या बोला गया है। अगले क्वेश्चन में बोला गया था first BIMSTEC aquatic championship being organised in which city. तो बोलते हैं कि फर्स्ट जो बीमस्टेक की एक्वेटिक चैंपियनशिप होगी वो कौन सी सिटी में होगी। तो देखो ये जो फर्स्ट बीमस्टेक एक्वेटिक चैंपियनशिप हुई इसको अनुराग ठाकुर जो मिनिस्टर है यूथ अफेयर्स उनके द्वारा जो था वो इनॉग्रेट किया गया न्यू दिल्ली में। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ठीक है जी, इसीलिए ये चर्चा में आई बीमस्टेक एक्वेटिक चैंपियनशिप एक तो इंडिया में हो रही है, मिनिस्टर के द्वारा जो है वो इनॉग्रेट किया गया। अब कई बार ऐसा होता है कि हिमाचल का पेपर है और हिमाचल के ही मिनिस्टर हैं ये, तब और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। अब बीमस्टेक की हम बात करेंगे क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बने हैं प्रीवियस सिनेरियो में। बीमस्टेक से क्या क्या क्वेश्चन बने हैं और क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पहले तो बीमस्टेक से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसका फुल फॉर्म क्या है। ठीक है, बीमस्टेक का फुल फॉर्म है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economical cooperation, ये आपने ध्यान रखना है। और आपने साथ में ध्यान रखना है कि बीमस्टेक जो है ना इसकी स्थापना कब की गई थी। देखो वैसे तो नाइनटीन सेवन, नाइनटीन नाइन्टी सेवन में ये बैंकॉक डिक्लेरेशन से जो था वो अस्तित्व में आया था। इसका सेक्रेटरीट जो है वो कहाँ पर स्थित है? ढाका में स्थित है। ढाका बांग्लादेश में इसका सेक्रेटरीट जो है वो स्थित है। अब इसमें कंट्रीज कौन कौन सी हैं, क्या इंडिया भी इसका मेंबर है? तो इसमें मुख्य रूप से सात कंट्रीज जो हैं वो आती हैं, जैसे कि इंडिया इसका मेंबर है जी, बिल्कुल सही बात है। इंडिया के अलावा जो है वो भूटान है इसका मेंबर, म्यांमार इसका मेंबर है, थाईलैंड इसका मेंबर है, बांग्लादेश इसका मेंबर है, श्रीलंका इसका मेंबर है और श्रीलंका के अलावा जो है वो नेपाल भी जो है वो इसका मेंबर है।
ये सारे के सारे जो है वो बिम्स्टेक के मेंबर हैं। और बिम्स्टेक का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर से, हेडक्वार्टर का सेक्रेटरीट आप कहेंगे, वो ढाका बांग्लादेश में स्थित है। और BIMSTEC aquatic championship New Delhi India में जो है वो इनॉग्रेट अभी की गई है। फर्स्ट बिम्स्टेक एक्वेस्टिक चैंपियनशिप ये है। बिम्स्टेक का पूरा नाम पता चल गया, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. अच्छा जी, लास्ट टाइम हमने क्वेश्चन पढ़ा था लास्ट में संधि विच्छेद। संधि विच्छेद में नयन आता है, नयन का ने प्लस अन होगा, अ, अन होगा इस तरह से, न ने प्लस अन, ये आपने ध्यान रखना। इसमें थोड़ी सी करेक्शन थी लास्ट टाइम, शायद कुछ गलत हमने यहाँ पर लिख दिया था, अयन लिख दिया था, तो अन करके आपने लिखना है ढंग से। गलती छोटी सी थी परंतु इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गलत नहीं होना चाहिए आपका किसी भी हाल में, अभी करेक्शन करें। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, परंतु उससे पहले अगर आपने अभी तक ALLIED SERVICES की TEST SERIES को ज्वाइन नहीं किया है तो ALLIED SERVICES की TEST SERIES का लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में जो है वो दिया गया है। ALLIED SERVICES आपको बताया 2024 का ये जो पेपर है ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है, काफ़ी टाइम के बाद पोस्टें निकली हैं, तो आपको एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिल जाएगा TEST SERIES प्रैक्टिस करने के लिए, आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है, डेफिनेटली ज्वाइन जब करेंगे तो TEST SERIES का ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आगे बोलते हैं which country was allocated the highest budget in the interim budget 2024। 2024 का जो इंटरिम, इंटरिम बजट आया ना, मैंने बताया था इंटरिम बजट क्या होता है, उसमें बोलते हैं सबसे अधिक बजट जो आवंटित किया गया वो किसको किया गया, कौन सी कंट्री को किया गया। चार ऑप्शंस आपके पास दी गई हैं, मैंने सभी कंट्रीज आपको बताई थी। अभी आप कमेंट करके बताएंगे साथ में कि कौन सी कंट्री को जो है ये सबसे ज़्यादा एलोकेशन जो है वो रही है या फिर किसको सबसे ज़्यादा बजट मिला है। TELEGRAM पर कैसे ज्वाइन करेंगे हमें, TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one करके सर्च करना, यहाँ पर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.